Bear market investors के लिए बहुत अनिश्चितता का समय होता है। स्टॉक मार्केट अपने ऑल टाइम हाई की तुलना में कम से कम 20% नीचे आ जाते हैं। फ्यूचर को लेकर बहुत अधिक pessimism होता है। मंदी की आहट सुनाई देने लगती है, लोगों की काम से छटनी होने लगती है, कंपनीज प्रोजेक्ट्स पोस्टपोन करने लगती है, commodity prices बढ़ने लगते हैं, वगैरह वगैरह। इन सब के रिजल्ट के रूप में कई investors panic करने लगते हैं और अपनी EQUITY holdings को कम करना शुरू कर देते हैं। अब ये कई लोगों के लिए सरप्राइज भरा हो सकता है कि इंडियन मार्केट इंडिसेस सेंसेक्स और निफ्टी ने पिछले 25 सालों में एक, दो, तीन नहीं बल्कि 20% की गिरावट के आठ ऐसे अवसर देखे हैं। इसका अर्थ हुआ प्रत्येक तीन वर्ष पर एक बड़ी गिरावट। इसलिए इस वीडियो में हम कुछ डेटा तथा कुछ स्पेसिफिक स्ट्रैटेजीज पर गौर करेंगे जिसका उपयोग आपके और मेरे जैसे रिटेल investors इस bear market के पीरियड में बेहतर ढंग से बचे रहने के लिए उपयोग में ला सकते हैं। आइए शुरू करते हैं। इक्विटी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए पसंदीदा asset class बना हुआ है। अगर आप पिछले कुछ समय से Invest करते रहे हैं तो निश्चित रूप से आप मुझसे सहमत होंगे कि प्रत्येक asset class में कुछ हद तक वॉलेटिलिटी यानी उतार चढ़ाव या अस्थिरता होती है। Equity, bond, gold, crypto, real estate, metals आदि सब कुछ इसमें आपका bank fixe डिपॉजिट भी शामिल है, जिसमें पिछले एक दशक में इंटरेस्ट रेट में चार से नौ परसेंट तक की गिरावट देखी गई है। वास्तव में पिछले तीन दशक के डेटा शो करते हैं कि इक्विटी डेट इंस्ट्रूमेंट्स तथा gold की तुलना में बड़े पैमाने पर अच्छा परफॉर्म करते हैं। पिछले 32 वर्षों में सेंसेक्स में Invest किया गया एक रुपया अड़सठ गुना बढ़ गया है और हमें 14.1 परसेंट का एवरेज एनुअल रिटर्न मिला है। सेम पीरियड में gold की कीमत 20 गुना बढ़ गई, जबकि बॉन्ड की कीमत 14 गुना बढ़ी, जो इक्विटी को लंबी अवधि के वेल्थ क्रिएशन के लिहाज से पर्याप्त बढ़त प्रदान करती है। बेशक हम इस तथ्य से इंकार नहीं कर सकते कि इक्विटी इन्वेस्टमेंट उतार चढ़ाव के साथ आता है। ये ऐसी जगह है जहाँ इन्वेस्टर का रिस्क टॉलरेंस लेवल महत्वपूर्ण हो जाता है और अगर उस पार्ट का ध्यान रखा जाए तो स्टॉक सबसे अच्छे लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट ऑप्शन बने रहते हैं और नेगेटिव रिटर्न की कुछ छोटी अवधि, जैसे कि हम अभी देख रहे हैं, के बावजूद अन्य एसेट क्लासेस की तुलना में इससे रिटर्न जनरेट होने की संभावना बनी रहती है।
जैसा हम मानते रहे हैं उससे उलट bear market कहीं ज्यादा कॉमन है। उदाहरण के लिए इंडियन स्टॉक मार्केट ने पिछले 25 सालों में 20% की गिरावट के 8 ऐसे अवसर देखे हैं। इसका अर्थ हुआ प्रत्येक 3 वर्ष पर एक बड़ी गिरावट। इसी प्रकार अमेरिकन मार्केट और खास करके एस एंड पी 500 इंडेक्स ने 1928 से अब तक ऐसे 26 bear market देखे हैं जो संयोगवश 3 वर्षों में एक जैसा ही है। लेकिन अगर स्टॉक मार्केट को bear market का सामना करना पड़ता है तो इसका यह अर्थ भी हुआ कि बुल मार्केट की संख्या भी बराबर है। और अच्छी बात यह है कि स्टॉक के वैल्यू bear market में गिरावट की तुलना में बुल मार्केट में अधिक तेज गति से बढ़े हैं। इसलिए नंबर्स में, जैसा कि अमेरिकन डेटा से पता चला है कि स्टॉक के वैल्यू में bear market में 36% के एवरेज से गिरावट आई है और इसके उलट बुल मार्केट के दौरान उन्होंने 114% के एवरेज से गेन किया है। फिर भी हम इस बात से सहमत हैं कि एक bear market investors के लिए हमेशा की तरह एक कठिन समय होता है और कई investors के लिए ये एक panic भरा समय भी होता है जो अपनी equity holdings को रॉक बॉटम प्राइस पर बेच देते हैं, जिससे उन्हें उनके पोर्टफोलियो में बड़ा नुकसान होता है। हमने इसे हमेशा देखा है और विशेष रूप से 2001, 2008 और 2011, 2016 तथा निश्चित रूप से 2020 के कठिन समय में देखा है। और अब हम 2022 में भी थोड़ा सा देख रहे हैं, हालाँकि अभी ज्यादातर foreign investors ही सेल कर रहे हैं। बहरहाल किसी स्टॉक मार्केट को exit करने से ज्यादा बड़ी गलती है इसमें वापस जुड़ने में आपकी विफलता, और ऐसा इसलिए क्योंकि 2001, 2008 तथा 2020 के कोलैप्सेस के बाद स्टॉक मार्केट ने अपने इतिहास में सबसे मजबूत बुल मार्केट भी देखा है। मैंने किसी बिजनेस न्यूज चैनल में किसी एक्सपर्ट को यह कहते सुना था कि अगर कोई EQUITIES में 100% इन्वेस्टेड रहता है, जब मार्केट 20% की गिरावट के मार्क को पार करता है तो इन्वेस्टमेंट के अगले 3 वर्षों में शानदार इनाम मिलने की संभावना है, भले ही मार्केट को बॉटम आउट होने में थोड़ा समय क्यों ना लगे। इस स्टेटमेंट ने निश्चित रूप से मुझे उत्सुक बना दिया और देखिए इस पर हमारा रिसर्च हमें क्या शो करता है। इस सेंचुरी में निफ्टी 50 में पहली बार वर्ष 2000 के सितंबर महीने में ऑल टाइम हाई से 20% की गिरावट आई। निफ्टी में वहाँ के बाद से गिरावट आती रही और आखिरकार 2001 के सितंबर में ये ऑल टाइम लो पर पहुँच गया था तथा निफ्टी अपने ऑल टाइम हाई की तुलना में 45% तक गिर गया। बहरहाल चूँकि मार्केट को टाइम करना लगभग नामुमकिन ही है, इसलिए मान लीजिए मैंने पहली बार कुछ पैसे Invest किए, निफ्टी ने 20% का मार्क पार किया, इसलिए ये वर्ष 2000 का सितंबर महीना ही हुआ।
अब जब हम इस इन्वेस्टमेंट पर तीन वर्ष के बाद नजर डालते हैं तो हम देखते हैं कि इसने मुझे 3.7% का सीएजीआर दिया है। ये मेरे धैर्य का एक शानदार इनाम तो नहीं है, लेकिन अगर पांच साल बाद इस पर फिर से नजर डालते हैं तो मेरे धैर्य को और अधिक रिवॉर्ड किया गया है। निफ्टी 50 ने 15.4% का एवरेज एनुअल रिटर्न डिलीवर किया है, जबकि इसमें डिविडेंड को काउंट नहीं किया गया है। अब जब हमने तीन वर्ष, पांच वर्ष के ऑब्जर्वेशन को दूसरे bear market पीरियड तक बढ़ाया है, जनरल असेसमेंट पॉजिटिव ही रहा है। इसका एकमात्र अपवाद 2008 का ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस रहा है, जिसने इंडियन और ग्लोबल इकोनॉमी को बहुत अधिक नुकसान पहुंचाया, जिससे उभरने में मार्केट को और अधिक समय लगा। फिर भी दिए गए तर्क में कुछ मेरिट है और ये इस तर्क का समर्थन करता है कि कठिन समय में इन्वेस्टमेंट को होल्ड करने की जरूरत है। या जैसा कि बैटमैन ने कहा, the night is darkest before the dawn. Nifty ने 2019 में 12% का रिटर्न डिलीवर किया, 2020 में लगभग 15% और 2021 में 24% का जबरदस्त रिटर्न दिया। दूसरे शब्दों में मार्केट की ये तेजी ने इंडियन investors की उम्मीदों को काफी करप्ट कर दिया था। हम काफी ग्रीडी हो रहे थे और ये उचित ही था कि वर्ष 2022 में उनमें से कुछ गेन्स को रिड्यूस कर दिया। अब एक bear market में आपको इक्विटी से डबल डिजिट रिटर्न की उम्मीद नहीं करनी चाहिए। आपको उस पीरियड में लो या नेगेटिव रिटर्न की उम्मीद करनी चाहिए और बॉन्ड, gold तथा फिक्स्ड डिपॉजिट जैसे दूसरे asset class जिनका इक्विटी के साथ लो कॉरिलेशन है, उनमें स्मार्टली Invest करके पोर्टफोलियो बैलेंस करने के लिए तैयार रहना चाहिए। रिटर्न की उम्मीदों के अतिरिक्त investors को अपनी भावनाओं पर काबू रखना चाहिए जो आपके बिहेवियर को गाइड करने में बड़ी भूमिका निभा सकते हैं। उदाहरण के लिए भारत में इक्विटी के मार्केट में 20% की गिरावट को देखने के लिए तेजी से इस फैक्ट को ओवरशैडो किया जा सकता है कि इंडेक्स हमेशा ऑल टाइम हाई पर वापस आया है और फिर लॉन्ग टर्म में 13 से 14% का सीएजीआर ऑफर करते हुए उसने ऊपर की ओर बढ़ना जारी रखा है। जिन investors को वर्ष 2022 में डाउट रहा है उन्हें वापस जाना चाहिए तथा उन्नीस सौ बयानवे, 2001, 2004, 2008, 2011 तथा और कई वर्षों में स्टॉक मार्केट के रिसर्जेंस की जांच करनी चाहिए, जिसमें निफ्टी तथा सेंसेक्स दोनों ने ही लगातार नई ऑल टाइम हाई को छुआ है। इसलिए तत्काल के समय के लिए अपनी उम्मीदों को एडजस्ट करें और अधिक महत्वपूर्ण बात यह है कि अपनी भावनाओं को काबू में रखें। भविष्य में आपको गाइड करने के लिए मार्केट साइकिल के इतिहास पर भरोसा रखें।
आप स्टॉक मार्केट के डायरेक्शन को कंट्रोल नहीं कर सकते, पर ऐसे और बहुत से एरियाज हैं जिन्हें आप इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। वास्तव में ऐसी तीन चीजें हैं जिन्हें आपको विशेष रूप से मैनेज करने की जरूरत है जब कभी bear market के मुश्किल हालात से बचना हो। पहला टिप यह है कि आप अपने पिछले एक्शंस या इनएक्शंस पर ध्यान न दें। देखिए, investors अक्सर खुद को दोषी मानते हैं, स्टॉक मार्केट की गिरावट को नहीं, कि उन्होंने संकेतों को सही से नहीं पकड़ा या इक्विटी में से पोर्टफोलियो के कुछ पार्ट को नहीं हटाया। मेरे अपने अनुभव से मैं आपको बता सकता हूं कि कहना हमेशा करने की तुलना में ज्यादा आसान होता है, क्योंकि नीचे की ओर की गति हमेशा बहुत तेज होती है और हमेशा सही समय पर सही कदम उठाना संभव नहीं होता। इसलिए जो किया जा चुका है या क्या किया जाना चाहिए था उस पर विचार करने की बजाय आगे की ओर देखने का ज्यादा प्रयास करें। और यहीं आगे की ओर देखने में दूसरा टिप काम में आता है, यानी आपके पोर्टफोलियो एलोकेशन को इंप्रूव करना, जो कुछ और नहीं है बल्कि stock, bond, gold, property, cash, crypto आदि जैसे विभिन्न एसेट क्लास में आपके पैसे को रखने का तरीका है। और ये वो पॉइंट है जिस पर हमने इस यूट्यूब चैनल पर और रेलेवेंट डेटा के साथ चर्चा की है। लेकिन अगर आप कोई रिफ्रेशर चाहते हैं तो इस वीडियो को देखना ना भूलें, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में अटैच किया है। फैक्ट ये है कि एक स्ट्रैटेजी या टैक्टिकल एलोकेशन रखना ये सुनिश्चित करेगा कि आपके पोर्टफोलियो की वॉलेटिलिटी अच्छे डाउनसाइड प्रोटेक्शन के साथ मैनेजेबल है। तीसरा और बहुत ही महत्वपूर्ण टिप यह है कि आप अपने पोर्टफोलियो को समय-समय पर रीबैलेंस करते रहें। रीबैलेंस करने की शुरुआत के लिए किसी विशेष इवेंट की जरूरत नहीं है और रीबैलेंसिंग स्पेसिफाइड इंटरवल्स पर किया जाना चाहिए, चाहे मार्केट हाई, लो या फिर फ्लैट हो। रिस्क मैनेजमेंट टेक्निक के रूप में रीबैलेंसिंग सुनिश्चित करता है कि आपका पोर्टफोलियो आपके लक्ष्य के अनुरूप बढ़ता है। और अगर Asset Allocation और रीबैलेंसिंग आपके लिए नया है तो हम इसे हाईली रिकमेंड करेंगे कि आप हमारी जीनियस ऑफरिंग को एक्सप्लोर करें, जो आपके लिए ये सब करता है और इसका लक्ष्य अपने investors को एक बेहतर रिस्क एडजस्टेड रिटर्न ऑफर करना है। Bear market कम समय के लिए होते हैं। भारत में किसी bear market का एवरेज समय लगभग आठ महीने का होता है, जबकि बुल मार्केट अधिक लंबे समय तक लगभग 2.5 से 3 सालों तक टिकता है। इसी प्रकार अगर हम अमेरिकन मार्केट तथा उसके बयानवे वर्षों के इतिहास पर नजर डालें तो bear market उनमें से केवल 20 वर्षों तक ही रहा है, जिसका अर्थ है कि इसमें इक्विटी इन्वेस्टमेंट 78% ऑफ द टाइम बढ़ता रहा है, जिसका इफेक्टिवली अर्थ यह है कि अगर स्टॉक मार्केट बेयर फेज में भी है तो भी स्टॉक मार्केट में शामिल कंपनीज अभी भी इनोवेट कर रही हैं, अभी भी मैन्युफैक्चरिंग कर रही हैं और वो लगातार सेल्स, कैश फ्लो और खुद के लिए प्रॉफिट जनरेट करते हुए अपने प्रोडक्ट और सर्विसेज बेच रहे हैं।
तो एसेंशियली वो लगातार वेल्थ क्रिएट कर रहे हैं और कुछ महीनों में जब bear market खत्म हो जाएगा तो वेल्थ उनके शेयर होल्डर्स पोर्टफोलियो स्टेटमेंट में भी रिफ्लेक्ट होने शुरू हो जाएंगे। investors के लिए यहां एक संबंधित सुझाव यह है कि वो इस bear market पीरियड के दौरान ग्लूम एंड डूम न्यूज से दूर ही रहें। और ऐसा इसलिए है क्योंकि मीडिया लगातार recession, stagflation, bankruptcy, fiscal deficit, unemployment जैसे शब्दों से इन्वेस्टर को bear market की याद दिलाता रहेगा। बेशक मैं ये सुझाव नहीं दे रहा कि सारी खबरें गलत ही होंगी, लेकिन ज़रूरी खबरों और केवल शोर वाली खबरों में फ़र्क करना यहाँ बहुत महत्वपूर्ण है। मेरी राय में investors को valuation, industry growth, demand, capacity building आदि जैसे कोर इंडिकेटर्स पर फोकस करना चाहिए, बजाय उस चीज पर जो बिजनेस चैनल्स हमें जबरन दिखाते हैं। और अंत में अपने फाइनेंशियल प्लान पर टिके रहें। आप देखते हैं कि एक अच्छा फाइनेंशियल प्लान वो है जो आपकी ज़रूरतों और आपकी जोखिम लेने की क्षमता के अनुसार बनाई गई है, जिसमें इस प्रकार के समय के लिए अलाउंसेस का निर्माण करना भी शामिल है जब स्टॉक मार्केट किसी खराब दौर से गुजर रहा होता है। इन अलाउंसेस में इस प्रकार की चीज़ें भी शामिल हैं जैसे इमरजेंसी वाले समय के लिए कुछ फंड्स रखना, बाइंग अवसरों का लाभ उठाने के लिए कैश का एक कुशन रखना, ग्रोथ स्टॉक से वैल्यू तथा डिफेंसिव स्टॉक की ओर मूव करने की एक इनबिल्ट फ्लेक्सिबिलिटी और बेशक अपने लक्ष्यों को टारगेट पर रखने के लिए डिसिप्लिन्ड रीबैलेंसिंग। अब एक फाइनेंशियल प्लान को जटिल होने की ज़रूरत नहीं है और अधिकतर इसके लिए किसी फाइनेंशियल एडवाइजर की भी ज़रूरत नहीं होती। वास्तव में एक अच्छे फाइनेंशियल प्लान के केवल पांच पार्ट्स होते हैं। पहला डिसिप्लिन्ड इन्वेस्टिंग है, जिसकी शुरुआत कुछ सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लान या एसआईपी के साथ की जा सकती है। दूसरा, यह सुनिश्चित करें कि आपके इन्वेस्टमेंट सभी एसेट क्लासेस में डाइवर्सिफाइड हों, यानी एक मल्टी एसेट पोर्टफोलियो हो जैसा कि जीनियस ऑफर करता है। तीसरा, अपने सबसे बुरे स्टॉक से पीछा छुड़ाने के द्वारा bear market के दौरान स्मार्ट बने और बैलेंस कैपिटल को मजबूत कंपनीज में डालें जो अब रिलेटिवली बेहतर वैल्यूएशन पर अवेलेबल हैं। चौथा पॉइंट, अपने Asset Allocation तथा रीबैलेंसिंग को सही करें और अंत में अपनी भावनाओं पर काबू रखें और बहुत अधिक बाइंग या सेलिंग जैसी जल्दबाजी भरे फैसले न करें। इन पांच पॉइंट्स में हमने जो उल्लेख किया है वो पहले ही हमारे यूट्यूब चैनल्स पर अधिक विस्तार के साथ कवर किए जा चुके हैं, इसलिए आपने अगर अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे जल्द करें और अपने दोस्तों को भी हमारे बारे में बताएं। तो समअप करते हुए किसी अच्छे फाइनेंशियल प्लान की असली जांच यही है कि ये किसी भी प्रकार के bear market में परफॉर्म करता है और ये हमारा विश्वास है कि अगर आप इस वीडियो में कवर किए गए स्टेप्स और स्ट्रैटेजीज को अपनाते हैं तो आप ऐसे अधिकांश लोगों की तुलना में अधिक संतुष्ट और अधिक धनी बन जाएंगे जो अपने पैसे के साथ कोई सही प्लानिंग नहीं बनाते और न ही बेहतरीन ढंग से फैसले लेते हैं। और इसी के साथ हम इस वीडियो के अंत में आते हैं। अगर आपने इस वीडियो के कंटेंट को पसंद किया है तो उस लाइक बटन को ज़रूर दबाएँ और हमें कमेंट करके बताएँ कि आप किस प्रकार bear market से निपटने की तैयारी कर रहे हैं। एक बार फिर समय निकालने के लिए आपको धन्यवाद और मैं आपसे अगले सप्ताह एक और इंसाइटफुल टॉपिक पर मिलने की उम्मीद करता हूं।
Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully.